हेलो फ्रेंड, गुड मॉर्निंग। आज है 29 जून, तो चलिए देखते हैं आज का current affairs. सबसे पहले होमवर्क, कौन से राज्य ने अनाउंस किया है पाँच हज़ार रुपया देने का उन बच्चों को जो कोविड नाइन्टीन से सफ़र कर रहे हैं? तो वो राज्य है, जी हाँ, मध्य प्रदेश। चलिए देखते हैं थोड़ा डिटेल। मध्य प्रदेश ने स्टार्ट किया था प्रोग्राम बाल कल्याण योजना, जिसके अंतर्गत पाँच हज़ार रुपये देने हैं बच्चों को। चलिए आगे बढ़ते हैं। Question number one current affair series में, which Indian is the first swimmer to qualify Tokyo Olympic. जी हाँ, टोक्यो टोक्यो ओलंपिक होने वाला है और कौन है फर्स्ट इंडियन जो कि क्वालिफाई किए हैं, फर्स्ट इंडियन स्विमर, तो वो हैं वो है सज्जन प्रकाश। थोड़ा डिटेल में देखते हैं। देखिए, सज्जन प्रकाश को एक ग्रेड, एक स्टैंडर्ड दिया गया है ओलंपिक क्वाटा में और वो क्वालिफाई किए हैं। ये पहले इंडियन हैं जो कि ओलंपिक में स्विमर की तरह जाएंगे और इन्होंने नेशनल लेवल में 200 मीटर फ्री स्टाइल में क्वालिफाई किया है। देखिए, अगर ओलंपिक की बात करें तो कुछ इंपॉर्टेंट पर्सन जो कि ओलंपिक क्वालिफाई किए हैं उसको देख लेते हैं। फाउद मिर्ज़ा जो कि पहले इंडियन हैं जो कि हॉर्स राइडिंग में क्वालिफाई किए हैं। फिर Bhavani Devi first Indian fencer है जो कि क्वालिफाई की है, तो याद रखें। चलिए क्वेश्चन नंबर टू पे आते हैं। कौन से ऑर्गेनाइजेशन ने 125 मिलियन डॉलर दिया है केरला गवर्नमेंट को ताकि वो केरला में रेजिलिएंट प्रोग्राम स्टार्ट करे? तो वो गवर्नमेंट है, देखिए वो गवर्नमेंट है वर्ल्ड बैंक। जी हाँ, वर्ल्ड बैंक और केरला सरकार के बीच में डील हुई है जिसके अंतर्गत 125 डॉलर दिया जा रहा है। 125 मिलियन डॉलर किस प्रोग्राम के लिए? रेजिलिएंट प्रोग्राम के लिए। ये एक्चुअली डिसास्टर रिलीफ प्रोग्राम है ताकि डिसास्टर ना आए, और जो कि डिसास्टर आ चुका है, हम लोग सभी जानते हैं केरला में कोविड नाइन्टीन के पहले बहुत ही ज़्यादा you know disaster आया था पंबा रिवर के किनारे। तो पंबा रिवर थोड़ा देख लेते हैं मैप में। तो देखिए यहाँ पे है पंबा रिवर और यहाँ पे आया था ये डिसास्टर, ठीक है, तो उसी के लिए ये डील की गई है। देखिए स्टेट गवर्नमेंट ने लॉन्च किया है, केरला गवर्नमेंट ने नॉलेज इकॉनमी मिशन, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट मिशन है। नॉलेज इकॉनमी मिशन का जो मेन एम है यही है कि जो एजुकेटेड क्लास है उनको, एक्चुअली जो एजुकेटेड क्लास है उनको अपॉर्चुनिटी देना, उनको एक अपॉर्चुनिटी देना ताकि वो आगे बढ़े। अपॉर्चुनिटी दो तरीके से दिया जा सकता है, एक तो आप गवर्नमेंट जॉब में रिक्वायरमेंट बढ़ा दोगे और दूसरा कि जो और भी सब्स्टिट्यूट है जैसे कि सेल्फ डिपेंड बनाने के लिए स्टार्टअप पे फोकस करना, एंटरप्रेन्योरशिप पे फोकस करना और जो लोकल रिसोर्सेज है उस पे फोकस करना। तो केरला गवर्नमेंट ने सेकेंड अल्टरनेटिव यूज़ किया है और वहाँ के लोगों को ट्रेनिंग दी जा रही है ताकि वो एंटरप्रेन्योरशिप में आगे आए।
चलिए आगे बढ़ते हैं। मिशन एंड ऑब्जेक्टिव इसका यही है कि information for the knowledge disadvantage community, stimulating the local economies, supporting the e government service for rural and semi urban areas. Question number three देखते हैं। Mega quintal capacity seed processing plant has established at. Mega quintal seed processing plant start किया गया है, आपको बताना है कहाँ। तो ये स्टार्ट किया गया है जम्मू एंड कश्मीर में। थोड़ा जानते हैं इसके बारे में। देखिए, mega quintal seed processing plant start किया गया है जम्मू एंड कश्मीर में। किसके द्वारा? तो वो है हमारे यूनियन मिनिस्टर जितेंद्र सिंह के द्वारा। देखिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट प्रोग्राम है क्योंकि ये प्रोग्राम है डबलिंग द फार्मर इनकम, जो हमारा सपना है कि फार्मर इनकम को क्या करना है, डबल करना है, और इसीलिए ये प्रोग्राम स्टार्ट किया गया है जम्मू एंड कश्मीर में, जहाँ पे प्रोसेस्ड सीड को दिया जाएगा ताकि क्रॉपिंग अच्छी हो और फार्मर क्रॉप को ग्रो करे। प्रोसेस्ड सीड क्या होता है, ये एक वैरायटी ऑफ सीड होता है जो कि बहुत अच्छे क्वालिटी का होता है, ठीक है। और फार्मर इसके लिए mega quintal capacity seed processed plant किया जाएगा। ये जो प्रोसेस, अ, सीड है, प्रोसेसिंग सीड, उसको प्लांट किया जा रहा है। कितना? 16 lakh seed generation and 24 lakh seed processing capacity. और ये जो सीड होगा वो हायर क्वालिटी का होगा और यही नहीं घर घर में जाकर बांटा जाएगा। तो ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट स्टेप है। क्वेश्चन नंबर 4 पे आते हैं। आपको ये बताना है कि doubling the income of farmer जो सपना है वो तो 2022 तक करना है, लेकिन ये किस बजट में बताया गया था? क्योंकि क्वेश्चन जो है एग्जाम का current affairs में भी ऐसा नहीं कि सिर्फ एक साल का या एक महीने का पूछा जाता है, थोड़ा बैक तो जाया जाता है। तो आपको बताना है कि किस बजट में फार्मर का जो इनकम है डबल करने की बात रखी गई थी। तो वो बजट है 2016 से 17 का बजट। इसी में इस बात पे फोकस किया गया था कि फार्मर के इनकम को क्या करना है, डबल करना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए, डबलिंग द फार्मर इनकम के लिए क्या किया जाएगा, तो प्रोडक्शन पे फोकस किया जाएगा, क्रॉप की प्रोडक्टिविटी बढ़ाई जाएगी जिसके अंतर्गत सीड प्रोसेस्ड प्लांट किया गया है। साथ में ये भी देखा जाएगा कि डिस्ट्रीब्यूशन प्रॉपर हो, तो इसके लिए कॉस्ट रिड्यूस करने की बात चल रही है और जो भी क्रॉपिंग स्टाइल है उस पर फोकस करने की बात चल रही है। फिर फार्मर्स जो हैं वो डाइवर्सिफाइड फूड क्रॉप यूज़ करें, जैसे हॉर्टिकल्चर पे फोकस करें, साथ में लाइफ स्टॉक फिशरीज़ पे फोकस करें। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 5 की तरफ। झारखंड स्टेट ने एक इंटरनेशनल क्रिकेट स्टेडियम बनाने की बात रखी है, आपको बताना है कहाँ।
तो देखिए झारखंड में है बोकारो और बोकारो में ये बन रहा है इंटरनेशनल क्रिकेट स्टेडियम। बोकारो की बात करें तो बोकारो में है steel plant, Bokaro steel plant. ये Bokaro steel plant Jharkhand government के साथ मिलकर ही स्टार्ट कर रहा है international cricket stadium. Question number six पे आते हैं। वीकर एक मैसेजिंग ऐप है, बहुत इंपॉर्टेंट है, आप जानते होंगे वीकर के बारे में, उसको एक्वायर कर लिया गया है किसके द्वारा? तो ये एक्वायर किया गया है अमेजन के द्वारा। जी हाँ, अमेजन ने वीकर को एक्वायर कर लिया है और वीकर जो है वो एक्चुअली प्राइवेट मैसेज के लिए बहुत ज़्यादा जाना जाता है। इवन हमारी जो मिलिट्री है ना वो भी इसी का यूज़ करती है, वीकर ऐप का। तो अगर हम अमेजन की बात करें तो अमेजन से रिलेटेड एक न्यूज़ है जो बहुत इंपॉर्टेंट है। मशीन लर्निंग जो कि बहुत ही हाई लेवल कोर्स है, जिसके लिए बीटेक करने के बाद आज स्टूडेंट्स जो है ट्रेनिंग लेते हैं, वो समर में स्टूडेंट्स को प्रोवाइड किया जाएगा स्कूल लेवल पे। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज़ है। Machine learning summer school start किया गया है अमेजन के द्वारा। देखिए क्वेश्चन नंबर सेवन पे आते हैं। कौन से स्टेट गवर्नमेंट ने तीन करोड़ रुपया देने की बात रखी है जो गोल्ड मेडल जीतेंगे ओलंपिक में? जी हाँ, टोक्यो ओलंपिक में। तो वो है तमिलनाडु। तमिलनाडु ने डिक्लेयर कर दिया है कि अगर गोल्ड मेडल आएगा तो क्या मिलेगा? टोक्यो ओलंपिक में अगर गोल्ड मेडल आएगा तो थ्री करोड़ मिलेगा और अगर सिल्वर मेडल आएगा तो दो करोड़ मिलेगा और ब्रॉन्ज तो एक करोड़। तो बहुत अच्छा है। अच्छा, आपको पता है भवानी देवी जो है ना वो भी तमिलनाडु से ही है। अच्छा, एक और इम्पॉर्टेंट बात, क्योंकि ओलंपिक हो रहा है तो बहुत ध्यान देंगे हम लोग। जी सथियन एंड ए शरत कमाल, ये दोनों क्वालिफाई किए हैं लॉन टेनिस ओलंपिक में। तो एक प्रॉपर नोट बना ले ओलंपिक 2020 का, मुझे लगता है एक दो क्वेश्चन आ सकते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर एट पे आते हैं। Civil war for twenty month against economic crisis. देखिए इकोनॉमिक क्राइसिस के अगेंस्ट वहाँ के लोगों ने सिविल वॉर स्टार्ट कर दिया, बीस महीने से ये चल रहा है। कहाँ? लेबनान में। आपको बताना है लेबनान का कैपिटल, तो ये है जी हाँ बेरत। बेरत है लेबनान का कैपिटल और बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज़ है तो याद रखें। और लेबनान कहाँ है आपको पता ही है। लेबनान छोटी सी कंट्री है जो कि मेडिटेरेनियन सी के पास है और ये बॉर्डर शेयर करती है इसराइल और सीरिया के साथ। चलिए क्वेश्चन देखते हैं आज का question of the day. Recently Zen academy जो इनोग्रेट किया गया है हमारे प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी के द्वारा, आपको बताना है किस स्टेट में। जल्दी से इसका आंसर दें और फ्रेंड्स वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दें, शेयर कर दें और चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें। Thank you.